सोलन में भाश्पा महिला मोर्चा की प्रदेश अधिक्ष रशिम दर्सूत ने प्रस्वाता कर कॉंग्रेस पर कई तीखे परहार किये। उनके द्वारा ठेस पहुंचाए गई। उन्होंने कहा कि अगर किसी भी नेता ने भाश्पा सरकार वक्षनी बाली नहीं है चाहे बे जो भी हतकंडे अपना ले। के नीचे से जमीन खिसक रही है। यही पजा है कि वे अपना आपा खो बैठे और उन्होंने बिदान सबा की सभी मर्यादाओं को तोड़ा और भाश्पा नेताओं के साथ धक्का मुकी की है। प्रदेश की जनता भी इस घटना से बेहत आहत हुई है। सभी चाहते हैं कि कॉंग्रेसी नेता जो भी इस घटना के जिम्मिदार हैं उनके खिलाब सक्त कारवाई अमल में लाई जाए। ये संबेधानिक मर्यादाओं का बहुत बड़ा उलंगन है और देव भूमी में अगर ऐसी घटना हो जाए तो पूरी देव भूमी जो है वो शर्मसार होती है। पूरी जनता जो है वो हिमाचल की चाहिए उसमें बाचपा के लोगों चाहिए वो कॉंग्रेस के लोगों उ और हम सब को ये महसूस हुआ कि ऐसा कृत्ते होना ही नहीं चाहिए था और कॉंग्रेस को बहुत सयम से काम लेना चाहिए क्योंकि उनकी विचार थारा धीरे-दीरे लुप्त हो रही है और मैंने तो कल टैग भी डाला है कि हिमाचल भी आने वाले समय में कॉंग्रेस मुथ ह क्योंकि अगर आप देखे विजलेंस की जांच उनके उपर तलवार की तरह खड़ी है उसकी बॉखलाहट उन्होंने राजेबाल के अभी भाशन पर की ये किसी व्यक्ति को किसी आम नागरिक को जो है वो एक्सेपटेबल नहीं होगा और होना भी नहीं चाहिए क्योंकि ए कि कांगरेस इसके लिए माफी मांगे